नमस्का किसान भाईयो मंडी भाव इंदोर यूट्यूप चैनल पर आपका फ़त्बू स्वाग थे मैं गोपाल सिंग चुहान आदेनांग 23 फरवरी 2024 हमें इंदोर चोईटा में किसान भाईयो कल सनीवार 24 फरवरी बाकी इंदोर मंडी चालू है दूसरी मंडिया हो सकता है बंद है पकिसान भाईयो इंदोर मंडी चालू रहेगी आज का किसान भाईयो हमारा ये आवको वाला वीडियो है तो आप इसमें देखेगा आवके कितनी जदा है या कितनी कम है एक चीच की आवक तो कम है जिससे आप काफी खुश होंगे मेरे इसाप समय को लगता है आवक के कम है उस चीच की तो बाकिसान भाईयो आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजिए असुन पिया आवक के साथ भाव की जानकारी और किसानों की राई भी हम लेते र यह एरिया पूरा खाली आगेगा यहां पर यहां पर बाकिस देखिए यह भी जगा खाली है तो आलू की आवक के कम ही है जहां कल 15 थी आज हम माने 12 से 15 थोड़ी बहुत 19 ही आवक जहां कम लग रही है पर इतने भी कम नहीं है ठीक ठाक हम मान सकते हैं देके लसून की गाड लग रहा है कि 19 ही आवक है थोड़ी बहुत कम देखने को ज़रू मिल रही है कि यह इस एरिया में भी और इस एवर राखे थोड़ी बहुत कम लग रही है जण आज कही लिखाया हो लोगाई अचागाऑना के लाज बशस्क्रागा अपनी सब्सक्राइब आप यहाँ पर भी देखेंगे तो आवा के थोड़ी बहुत काम है इस एरी में देखेंगे हम अब तो लग रहा है इसे, देखिए यहाँ पर भी यह एरिया खाली है जो की रोज भरावा रहता, आप देखते होंगे न यह भरावा रहता पर आज खाली है इससाल लग रहा है बाकि अब सरकारी भी आँगे हैं कि वहाँ क्या कंडिशान है बाकि प्राइवेट में तो लग रहा है थोड़ी बहुत कम जरूर है देखे इस साइड भी इतना ठीक ठाक लग रही है यहाँ पर में को लग रहा है थोड़ी से बड़ी हुई इस area में लग रही थोड़ी सी बड़ी उपड़ इतनी नहीं है इतना impact नहीं जाएगा इसका बाकि इस area में तो आलू और प्याजी है आलू लग रहा है प्याज भी कम लग रहा है अदो सरकारी में देख लें तो यहां जो फड़ रहती आपको बता हो गया यह है पूरी खाली आज पर दहूं कि इधर भी जो लगा हो आ ना माल उसमें प्पहुत बीच में गेपक अब देखे यहां पर देखे मतलब कह सकते हैं बहुत खाली है किसान भाई हो देखे ये दो लाइन ही मानी आपके पूरी है बाकी तो खाली ही पड़ी मंडी मैंने आपको बहुत से बार बताया है वीडियो साधे साथ बजी के लगबग में बना रहता हूं तो हो सकता है एक देड़ घंटे गेट चालू रहे थोड़ी बहुत आवा के बढ़े देखे आप जिसे कि ये गाड़ी उतर रही अभी उतरना बाकी है गाड़ी देखे वो पूरी लसुन की गाड़ी भरी हुई है और वो गाड़ी लोकली किसान की है तो कहे सकते हैं आज वाके में आवा के का में किसान भाईयो मोटा मोटा हम मानेंगे अठारा सिर्फ बीस या कट्टे मात अठारा बीस अठारा बीस का एवरेज मानें आप इतनी हैं आवा के हैं आज कल के मुकाबले किसान भाईयो कहे सकते हैं 5-7 यार कट्टे आज इन दो और मंडे मिकसान वही और लसून के कम देखने को मिले है 5-7 यार कट्टे चलिए अब आगे देख लेते हैं और प्याज़ी कंडिशन क्या है जो यह एक फट उदर भी है पर वो तो हमेशा फूल रेती है क्योंकि चालू भी हैसे होती है लसून उतरना और यह जो दो है इनमें बाद में उतरती है कह सकते हैं 5-7 यार कट्टे आज कम है देखिये आप इसमें भी किसान भाईयों माल नहीं है क्योंकि आप कल देखिये कल थोड़े से बदल थे कल थोड़ा से पानी का ऐसा लग रहा था आज भी बदल थो है वेसे थोड़े बहुत पर इसी वेसे से रहता है कः भी बहार माल उतारा नहीं है ऐठार जार कट्टे ही समझेआब और हो सकता है कि इससекст थोड़े बहुत अंदर हो बाकि 18,000 कट्टे तब समझें समझें बाकि प्याज की कंडिशन देख लेते चलिए देखें प्याज की कंडिशन देखें यहां पर भी माल नहीं है आपने देखा होगा यहां गुजरात वगरा महराश्चे वगरा प्याज उतरता है पर आज को इसा माल है नहीं देखें आप प्याज की आवग किसान भाईयो कम है 15,000 कट्टों के अंदर ही मानिया आप मतलब कह सकते हैं तीनों ही चीजों की आज आवग के लगबग लगबग सारी कम है आलू और प्याज आप मानिये मोटा मोटा 15,000 कट्टे और लस्टू में मानिये मात 18,000 कट्टों के लगबग के आवग इंदो और मंडी में रही है कितान भाईयो चलिए आगे मिलते अब भाव वाले वीडियो में